नमस्कार प्यारे साथियों, RPMBRIDGE यूट्यूब चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज हम आपके लिए एक बहुत ही अच्छी खुशखबरी लेके आए हैं, बहुत ही अच्छी खबर लेके आए हैं। जैसा कि आप अपनी स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे कि SSC GD new vacancy full detail. तो हम ssc gd की जो नई vacancy आने वाली है, जो 22 फरवरी से ऑनलाइन स्टार्ट होनी थी, आपकी vacancy लगभग 25,271, लेकिन इसमें पद बढ़ाकर 50,000 करने की सूचना भी की गई थी। तो ये आप सभी के लिए बहुत ही अच्छी खबर है। तो चलिए हम शुरुआत करते हैं, स्टेप बाय स्टेप <clears throat> सभी चीज़ों को समझते हैं कि ssc gd से संबंधित पूरी की पूरी जानकारी आपको इस एक वीडियो में मिलने वाली है। इस वीडियो को देखने के बाद उम्मीद है आपके मन में कोई भी डाउट या क्वेश्चन ssc gd नई vacancy के लिए नहीं रहने वाला है। तो चलिए शुरुआत करते हैं, लेकिन उससे पहले जो भी हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, क्योंकि हमारे यूट्यूब चैनल पर सभी सब्जेक्ट की बहुत अच्छे से तैयारी कराई जाती है। ssc gd UP police के लिए बहुत ही बेहतर ढंग से तैयारी कराई जाती है। तो और सभी न्यूज़ की, सभी vacancy की पल पल की अपडेट रखने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को आप लोग सब्सक्राइब कर लीजिए। चलिए तो शुरुआत करते हैं बिना देरी किए हुए। ssc gd की प्यारे साथियों जो नई vacancy आनी थी, जो एसएससी ने कैलेंडर अपना जारी किया था, उसमें लिखा था कि 22 फरवरी से हमारे जो है ऑनलाइन स्टार्ट हो जाएंगे 25,271 पद के लिए, और इन पदों को बढ़ाकर 50,000 भी कर दिया गया था। प्यारे साथियों कितने कर दिए गए थे तो 50,000। <clears throat> लेकिन फ़िलहाल किसी कारणवश अभी ये ऑनलाइन स्टार्ट नहीं हो पाए है, लेकिन बहुत ही जल्द कुछ ही दिनों में आपके ऑनलाइन स्टार्ट हो जाएंगे। तो हमारा वीडियो बनाने का मकसद सिर्फ इतना था कि vacancy बहुत जल्दी आने वाली है, आप लोग अपनी तैयारी में जुट जाइए। जिन लोगों का, अ, इस vacancy में जो चल रही है उसमें नहीं हो पाया है तो अपनी अगली अगली vacancy की तैयारी बहुत ही अच्छे ढंग से अभी से स्टार्ट कर दीजिए, जिससे कि अगली वाली vacancy में आपको किसी तरह की कोई भी दिक्कत ना हो। तो चलिए आगे बात करते हैं। टोटल पोस्ट जो है प्यारे साथियों वो आपकी 25,271 हैं। इसमें अगर हम मेल कैंडिडेट की बात करें कि मेल के लिए पद कितने हैं, तो मेल के लिए पद हैं 22,424। फीमेल की अगर बात करें प्यारे साथियों तो फीमेल के जो आपके पद हैं वो कितने हैं, 2847, और मेल के हैं 22,424। चलिए हम कैट, अ, एज की बात करें प्यारे साथियों, <clears throat> ssc gd के लिए जो आपकी एज रहनी चाहिए वो कितनी, 18 से 23, 18 से 23 ये एज रहनी चाहिए जनरल कैंडिडेट के लिए। और सभी की, अ, एज की हम बात करने वाले हैं बीएसएफ में। अच्छा, अगर हम बात करें कि बीएसएफ में पद कितने हैं तो बीएसएफ में प्यारे साथियों जो टोटल आपकी पोस्ट हैं वो कितनी है, पचहत्तर सौ पैंतालीस। सीआईएसएफ की पोस्ट की बात करें तो आठ हज़ार चार सौ चौंसठ, एसएसबी की पोस्ट की बात करें तो तीन हज़ार आठ सौ छः, आईटीबीपी पोस्ट की बात करें तो एक हज़ार, एक, एक हज़ार चार सौ इकतीस। अगर एसएसएफ की बात करें प्यारे साथियों तो दो सौ चालीस पद हैं। और ये एक आपकी नई पोस्ट इस बार से आने वाली है जो कि बहुत अच्छी पोस्ट है, एआर की पोस्ट, जिसमें आपके पद हैं तीन हज़ार सात सौ पचासी। तो ये हमने पोस्ट वाइज डिटेल आपको दी कि किस पोस्ट में कितने पद हैं। बीएसएफ में सात हज़ार पाँच सौ पैंतालीस, सीआईएसएफ में आठ हज़ार चार सौ चौंसठ, एसएसबी में तीन हज़ार आठ सौ छः और आईटीबीपी में एक हज़ार चार सौ इकतीस, एस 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 एफ में दो हज़ार दो सौ चालीस और एआर जो कि नया पद है इसमें आपके तीन हज़ार सात सौ पचासी पद हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगर हम एज रिलैक्स की बात करें कि किसको कितने ईयर की छूट मिलती है तो एस सी एस टी की बात करें तो प्यारे साथियों पाँच ईयर्स की पाँच ईयर का आपको जो है रिलैक्सेशन दिया जाता है। एस सी एस टी वालों के लिए कितने वर्ष का प्यारे साथियों, तो उनको पाँच ईयर का छूट दिया जाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगर ओबीसी की बात करें तो ओबीसी के लिए प्यारे साथियों तीन ईयर का छूट रहता है। ऐसे ही अगर हम बात करें एक्स सर्विसमैन की तो एक्स सर्विसमैन के लिए प्यारे साथियों तीन वर्ष का छूट दिया जाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। मेल कैंडिडेट की अगर हम हाइट की बात करें प्यारे साथियों <clears throat> फिजिकल में क्या कैसा होना चाहिए उस टॉपिक पर भी हम बात कर लेते हैं। मेल कैंडिडेट के लिए आपका जनरल ओबीसी एससी के लिए अगर आप जनरल ओबीसी एससी कैंडिडेट हैं तो आपकी जो हाइट है वो मिनिमम हाइट कितनी होनी चाहिए, 170 सेंटीमीटर। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगर मेल कैंडिडेट, अगर आप मेल कैंडिडेट और एसटी कैटेगरी से हैं, अगर आप एसटी कैटेगरी से मेल कैंडिडेट हैं तो आपकी हाइट होनी चाहिए एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर। अगर आप एसटी कैंडिडेट हैं, मेल कैंडिडेट हैं तो आपकी हाइट होनी चाहिए 165 सेंटीमीटर। आगे बढ़ते हैं। फीमेल कैंडिडेट की अगर बात करें तो अगर आप फीमेल कैंडिडेट हैं, जनरल ओबीसी एससी कैटेगरी से हैं तो आपकी हाइट जो है वो एक सौ सत्तावन सेंटीमीटर होनी चाहिए। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगर फीमेल एसटी, एसटी कैंडिडेट की बात करें फीमेल में तो 155 सेंटीमीटर हाइट जो है प्यारे साथियों होनी चाहिए। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। मेल कैंडिडेट चेस्ट की बात करें, ये बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है फिजिकल में प्यारे साथियों। मेल कैंडिडेट अगर चेस्ट की बात करें तो जनरल ओबीसी और एससी कैटेगरी से अगर आप हैं तो आपका चेस्ट जो है वो 80 से पचासी होना चाहिए, जिसमें आपका 80 जो रहता है वो प्यारे साथियों बेस पॉइंट रहता है क्या 80, और 5 सेंटीमीटर फुलाव के साथ जो आपका होना चाहिए एक्सपेंड करने के बाद वो कितना होना चाहिए, पचासी सेंटीमीटर होना चाहिए मेल कैंडिडेट के लिए चेस्ट कैटेगरी जनरल ओबीसी और एससी। आगे बढ़ते हैं। Male candidate chest, male candidate में अगर आप एसटी कैटेगरी से मेल कैंडिडेट हैं तो आपका जो चेस्ट रहना चाहिए वो छिहत्तर से अस्सी सेंटीमीटर। आगे बढ़ते हैं। मेल कैंडिडेट रनिंग, तो प्यारे साथियों मेल कैंडिडेट को जो रनिंग क्वालिफाइड करनी है वो 24 मिनट में करनी है। कितनी, 5 किलोमीटर। 24 मिनट में 5 किलोमीटर रेस कंप्लीट करनी है और केवल आपको रेस के लिए एक ही चांस दिया जाएगा प्यारे साथियों। चलिए आगे बढ़ते हैं। फीमेल कैंडिडेट रनिंग की बात करें तो फीमेल कैंडिडेट रनिंग के लिए प्यारे साथियों साढ़े आठ मिनट में साढ़े आठ मिनट में सोलह सौ मीटर यानी कि एक दशमलव छः किलोमीटर रेस जो है उनको क्वालिफाइड करनी होगी साढ़े सोलह मिनट में, और केवल एक चांस दिया जाएगा प्यारे साथियों रेस के लिए। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगर हम सिलेबस की बात करें प्यारे साथियों तो सिलेबस, आइए सिलेबस को भी जान लेते हैं। सिलेबस में सबसे पहले हम सब्जेक्ट की बात करें तो सब्जेक्ट में हमने लिखा है reasoning, GS, G K G S, math, English और हिंदी। देखो प्यारे साथियों, चारों चार आपके टॉपिक हैं यानी कि चार सब्जेक्ट हैं। चारों सब्जेक्ट से आपके 25-25 क्वेश्चन पूछे जाते हैं जो कि 25-25 मार्क के हैं। रीजनिंग के आपके 25 क्वेश्चन आएंगे, 25 नंबर के होंगे। जी के जी एस के आपके 25 क्वेश्चन आएंगे, 25 नंबर के होंगे। मैथ आपके 25 क्वेश्चन आएंगे, 25 नंबर के होंगे। और इंग्लिश के 25 क्वेश्चन होंगे और हिंदी के 25 क्वेश्चन होंगे। प्यारे साथियों, ये इंग्लिश और हिंदी वाले में आपको महत्वपूर्ण बात एक ये याद रखनी है प्यारे साथियों कि जब आप ऑनलाइन फॉर्म भरने जाते हैं तो वहाँ पर आपका ऑप्शन रहता है कि आपको सेलेक्ट करना होता है कि जब आपका पेपर होगा उसमें आप इंग्लिश सॉल्व करेंगे या फिर हिंदी। तो ये आपको वहाँ पर डिसाइड करना होता है प्यारे साथियों। इंग्लिश हिंदी में से किसी आपको एक सब्जेक्ट को ही सॉल्व करना होगा। अगर आप इंग्लिश करना चाहते हैं तो आपको इंग्लिश करनी है, फिर आपको हिंदी नहीं करनी होगी। अगर आप हिंदी करना चाहते हैं तो फिर आप इंग्लिश नहीं करेंगे। ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है। काफ़ी स्टूडेंट्सों से ये गलती हो जाती है ऑनलाइन एग्ज़ाम में कि वो इस चीज़ को समझ ही नहीं पाते, उनको लगता है कि हमें ये इंग्लिश और हिंदी दोनों करनी है। नहीं, जब आप ऑनलाइन फॉर्म भरने जाते हैं तो वहाँ पर इस चीज़ का आपको डिसीजन लेना होता है कि पेपर आप अपना हिंदी में सॉल्व करेंगे या फिर इंग्लिश में। तो आपको किसी एक को ही सेलेक्ट करना है, जिसकी आपकी बेहतर तैयारी हो उस टॉपिक को आप सेलेक्ट कर सकते हैं। चलिए साथियों आगे बढ़ते हैं। आगे अगर हम बात करें टोटल आपके 100 क्वेश्चन आएंगे और टोटल आपको 100 मार्क्स होंगे। अच्छा, अगर हम टाइम ड्यूरेशन की बात करें प्यारे साथियों तो टाइम जो आपका रहता है इसमें प्यारे साथियों आपका ऑनलाइन टेस्ट होता है और उसमें जो आपका टाइम रहता है क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए वो आपका दो घंटे का टाइम रहता है और ऑनलाइन आपका एग्ज़ाम होता है। तो प्यारे साथियों ये एक बहुत ही बड़ी खबर थी जो कि 22 फरवरी से ऑनलाइन स्टार्ट होने थे, लेकिन किसी कारणवश नहीं हो पाए। बहुत ही जल्द ऑनलाइन फॉर्म आपके स्टार्ट हो जाएंगे। तो आप सभी लोग अपनी तैयारी बनाए रखिए और अपनी तैयारी करने के लिए हमारे YouTube channel RPMBRIDGE को आप सभी लोग सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे कि कोई भी नई वीडियो अपलोड होते ही नोटिफिकेशन पहुंच सके आप तक और उस नोटिफिकेशन पर क्लिक करके आप पूरा वीडियो अंत तक देख सकते हैं। तो उम्मीद है अब इस वीडियो को देखने के बाद ssc gd से संबंधित कोई भी डाउट आपका मन में नहीं रह गया होगा। चलिए तो अपनी तैयारी को बनाए रखें, बहुत ही जल्द आपको ये vacancy देखने को मिलेगी। हमारे यूट्यूब चैनल में जुड़ने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। चैनल को सब्सक्राइब किए बिना बिल्कुल नहीं जाना है। धन्यवाद।